Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मैं यूपीएसआई के लिए पूरे संविधान की सीरीज आप लोगों के लिए चला रहा हूं। तो संविधान की उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए आज का टॉपिक है आपका मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल होंगे, सारा कुछ आज की इस वीडियो में हम देख लेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को 500 लाइक तक जरूर पहुंचाइएगा। वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप घर बैठे यूपीएसआई की या उत्तर प्रदेश में जितने भी आगामी एग्जाम है, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी हुआ, यूपीएसआई फाउंडेशन बैच हुआ, यूपीपीसीएस, यूपीपीएससी आरओ एआरओ हुआ, यूपीपीएससी प्रीलिम्स हुआ, इन सभी एग्जाम की तैयारी आप एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ कर सकते हैं अनअकैडमी प्लस पर। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी के अंतर्गत सब्सक्रिप्शन को परचेस करते हैं तो अनअकैडमी की उस कैटेगरी के अंतर्गत जितने भी कोर्स चलाए जा रहे होंगे सारे कोर्सेज को आप एक्सेस कर पाएंगे केवल एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। सब्सक्रिप्शन को परचेस करते टाइम आप रेफरल कोड की जगह अपने चैनल का नाम Indian Study अप्लाई कीजिएगा तो आपको इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा। यूपीएसआई की बात करें तो फाउंडेशन बैच जो है ये आपका आठ मार्च से स्टार्ट होने वाला है, तो परचेस करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं पूरा टॉपिक। स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको मुख्यमंत्री से संबंधित तीन अनुच्छेद आपको बता रहा हूँ। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ और अनुच्छेद एक सौ सड़सठ। ये तीन अनुच्छेद मैं आपको बता दे रहा हूँ। इन तीन अनुच्छेदों से आपका काम हो जाएगा। जैसे अनुच्छेद चौहत्तर में मैंने आपको बताया था, जब मैंने आपको प्रधानमंत्री बताया था कि यहाँ पर प्रधानमंत्री का मंत्रिपरिषद होगा, इसी प्रकार से अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में राज्यों का मंत्रिपरिषद होगा। किसका? राज्यों का मंत्रिपरिषद होगा अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में। और ये अनुच्छेद एक सौ चौंसठ जो है, इस मंत्रिपरिषद का जो हेड होगा वो कौन होगा? उस राज्य का मुख्यमंत्री। तो समझ गए, मुख्यमंत्री से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। समझ गए। एक अनुच्छेद और याद कर लो, अगर थोड़ा डीपली एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है तो अनुच्छेद एक सौ सड़सठ पूछ लेता है, जो कि मुख्यमंत्री के कार्यों से संबंधित हैं और मुख्यमंत्री के सारे कार्य Rajyapal की सलाह पर होंगे। समझ गए। तो ये आपके तीन अनुच्छेद जो हैं वो आपको याद करना पड़ेंगे। मुख्यमंत्री कौन होता है? मुख्यमंत्री जो है वो विधानसभा या विधान परिषद में, या तो विधानसभा या विधान परिषद में बहुमत दल का नेता होता है मुख्यमंत्री। कौन? मुख्यमंत्री। अब देखो, विधानसभा से भी आप मुख्यमंत्री बन सकते हैं, विधान परिषद से। विधान परिषद का अगर आपको एग्जाम्पल दूं तो जैसे बिहार के जो राज मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी, ये विधान परिषद के ही नेता थे। समझ गए। तो इस अगर आपके पास विधानसभा और विधान परिषद की सदस्यता नहीं है तो छह महीने के भीतर आपको लेनी पड़ती है। तो ये सारा क्राइटेरिया होता है मुख्यमंत्री बनने के लिए। मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति है वो Rajyapal के द्वारा की जाती है। हालांकि मुख्यमंत्री देखो, कई लोग सोचते हैं कि मुख्यमंत्री का निर्वाचन होता है। निर्वाचन और नियुक्ति में आपको सम, जो डिफरेंस है वो बता दे रहा हूँ। देखो, निर्वाचन का मतलब होता है वोट देकर चुनना। आप वोट देकर जरूर चुनते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री के पद के लिए, मुख्यमंत्री के जो पद के लिए जो चुना जाता है वो उस बहुमत दल के नेता में जो आ, सबसे अच्छा नेता होता है उसको मुख्यमंत्री के पद पर पद के लिए नियुक्त किया जाता है। जैसे कि आपने सपोज कीजिए उत्तर प्रदेश से आप संबंधित हैं, आपने जब वोट तो दिया होगा मुख्यमंत्री के पर विधानसभा विधानसभा के लिए, लेकिन एक्चुअल में बाद में बने थे और बाद में साम, नाम इनका सामने आया था कि योगी आदित्यनाथ जो है वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे, पहले तो नहीं आया था ना। तो इसी प्रकार से आपको निर्वाचन और नियुक्ति का मतलब समझ गए होंगे। तो पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जितना भी आपका मुख्यमंत्री संबंधित आपका था मैंने आपको बता दिया। पहला क्वेश्चन से आपका कि राज्यों के मुख्यमंत्री नियुक्त होते हैं, नियोजित होते हैं, मनोनीत होते हैं, चयनित होते हैं। अभी हाल ही आपको बताया कि राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं वो नियुक्त होते हैं और इनकी नियुक्ति कौन करता है? Rajyapal. शपथ कौन दिलाता है? Rajyapal. मुख्यमंत्री अगर त्यागपत्र भी देगा तो वो Rajyapal को ही देगा। ये सारे क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? अभी हाल ही मैंने आपको बताया मुख्यमंत्री की नियुक्ति Rajyapal के द्वारा की जाती है, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? Rajyapal के द्वारा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? तो मुख्यमंत्री की जो आपकी नियुक्ति है वो अनुच्छेद संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा? अनुच्छेद एक सौ तिरसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है कि सामान्यतः राज्यों के मुख्यमंत्री, सामान्यतः राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं वो विधानसभा में बहुमत दल का नेता होता है, और जिन राज्यों में विधान परिषद है तो विधान परिषद में ही बहुमत दल का नेता हो सकता है, लेकिन मोस्टली जो सभी राज्यों में विधानसभा है तो इसलिए विधानसभा में बहुमत दल का नेता जो है वो मुख्यमंत्री होता है। तीसरा ऑप्शन, राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष जो होता है वो मुख्यमंत्री ही होता है। इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा ऑप्शन? दूसरा ऑप्शन, राज्य के शासन का जो वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य मंत्री परिषद का निर्माता, सहाकारक तथा प्राणदाता कौन होता है? तो ये होता है आपका मुख्यमंत्री। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। देखो, जिस प्रकार से पूरे राष्ट्र में प्रधानमंत्री होता है, इसी प्रकार से राज्य में मुख्यमंत्री होता है। बेसिकली अगर देखा जाए मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री दोनों सिमिलर हैं, लेकिन अब ये नहीं कह सकते कि दोनों की शक्तियां जो हैं वो बहुत अलग-अलग हैं। समझ रहे हैं? मैं आपको एक तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि प्रधानमंत्री मैंने आपको पढ़ा दिया तो इस तरीके से आपको सारी चीजें समझ में आ जाए, है ना।
तो मुख्यमंत्री आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य मंत्री परिषद रूपी जहाज के निर्देश चक्र का चालक होता है, कौन होता है? वो होता है आपका मुख्यमंत्री। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि इस तरीके से लैंग्वेज बदल बदल के एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, तो आपको कहीं भी घबराना नहीं है। Rajyapal तथा मंत्री परिषद के बीच की कड़ी कौन है? तो Rajyapal तथा मंत्री परिषद के बीच की कड़ी जो है ये मुख्यमंत्री है। यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा ऑप्शन? पहला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य के मुख्य मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो किसी राज्य के मंत्री परिषद की बैठक की जो अध्यक्षता है वो करता है मुख्यमंत्री। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विकास परिषद की बैठक में प्रतिनिधित्व कौन करता है? राज्य विकास परिषद की बैठक में प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो वो करता है आपका मुख्यमंत्री। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, तो राज्य विकास परिषद की बैठक में प्रतिनिधित्व कौन करता है? मुख्यमंत्री। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। राज्य का मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझ रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो, जैसे कि प्रधानमंत्री जो है वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोकसभा के प्रति। इसी प्रकार राज्य का मुख्यमंत्री विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। समझ गए? तो ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग ये नहीं समझ देना कि Rajyapal के प्रति, समझ गए? तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट है। राज्य का मुख्यमंत्री विधानसभा द्वारा चुना जा सकता है, बिल्कुल ठीक। मंत्री परिषद के सदस्य द्वारा नियुक्त किया जाता है, पता नहीं। मंत्री परिषद की शक्ति को निर्धारित करता है, पता नहीं। मंत्री परिषद का वेतन निर्धारित करता है। तो राज्य का जो मुख्यमंत्री है वो एक्चुअल में क्या करता है? राज्य विधानसभा द्वारा चुना जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम कोई महिला मुख्यमंत्री नियुक्त हुई? तो कौन है? वह आपका उत्तर प्रदेश राज्य। कौन थी? उनका नाम था सरोजनी नायडू। ये भी आपको पता होना चाहिए। सॉरी, सरोजनी नायडू तो आपकी Rajyapal थी, हम बात कर रहे हैं महिला मुख्यमंत्री की। सबसे पहले उत्तर प्रदेश में तो हुई, एक तो आपकी मायावती थी और ये दूसरी थी उत्तर प्रदेश की महिला मुख्यमंत्री और पहली एससी मुख्यमंत्री, ठीक है। तो मायावती जी तो दूसरी मुख्यमंत्री थी महिला, लेकिन पहली थी सुचेता कृपलानी, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी, और दूसरी थी मायावती, और मायावती पहली महिला मुख्यमंत्री थी अनुसूचित जाति वाली, ठीक है। तो ये भी पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी? अभी हाल ही मैंने आपको बताया वही क्वेश्चन आपके सामने। कौन बनी? निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी? सुचेता कृपलानी। कौन? सुचेता कृपलानी, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी?
तो किसी भी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? उनका नाम अभी हाल ही मैंने आपको बताया, उनका नाम था नंदनी सतपथी। किसी भी राज्य की, उत्तर प्रदेश की बनी थी कौन? सुचेता कृपलानी। और उत्तर प्रदेश की ना पूछें तो नंदिनी सतपथी। तीसरा ऑप्शन किसी भी राज्य की। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे कैलाश नाथ काटजू। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर सर्वाधिक दिनों तक आसीन रहने वाले व्यक्ति कौन है? तो देखो ये क्वेश्चंस जो है वो आपका अब चेंज हो गया। तो किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर सर्वाधिक आसीन रहने वाले व्यक्ति कौन है? अगर इन ऑप्शंस की बात करें तो इन ऑप्शंस के हिसाब से आप ज्योतिबा बसु लगाएंगे। क्या लगाएंगे? ज्योतिबा वसु। लेकिन अब ये क्वेश्चंस को आप अपडेट कर सकते हैं। उनका नाम क्या हो जाएगा? उनका नाम हो जाएगा आपका सिक्किम के हैं पवन कुमार चामलिंग। कौन? पवन कुमार चामलिंग। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप पवन कुमार चामलिंग याद कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री की बात करें तो उनका नाम क्या था? जयराम दौलतराम। ये क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं स्टेट गवर्नमेंट में, इसलिए आपके सामने दिख रहे हैं। सुमेलित कीजिए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री सबसे पहले बिहार के, और ये सारी महिला मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश की और राजस्थान की। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश की। तो देखो सबसे पहले उत्तर प्रदेश की पहले मुख्यमंत्री कौन थी? आपको दिख ही रहा होगा, जैसा कि पहले का पहले ही ऑप्शन, ए का पहले ही ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि सुचेता कृपलानी। दूसरे का दूसरा बिहार की राबड़ी देवी, ठीक है, मध्य प्रदेश की उमा भारती और राजस्थान की वसुंधरा सिंधिया, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो आपके दिए हैं वो बिल्कुल ठीक है। उड़ीसा की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो उड़ीसा की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी नंदिनी सतपथी। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत के किसी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त होने वाले प्रथम दलित महिला, अभी हाल ही मैंने आपको बताया दलित महिला कौन थी? तो भारत के किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम दलित महिला थी, प्रथम दलित महिला सुश्री उमा भारती। और अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो वो थी आपकी मायावती, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन के भारत के किस राज्य में महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी? तो वह राज्य है आपका महाराष्ट्र। भारत के महाराष्ट्र राज्य ऐसा है जहां पर महिला मुख्यमंत्री कभी नहीं बनी, ठीक है। तो ये थे आपके दोस्तों 22 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके मुख्यमंत्री से संबंधित हैं। तो अब आपको दोस्तों ये क्वेश्चंस याद करने हैं अच्छे तरीके से और ईमानदारी के साथ बताना है कि आपके इसमें कितने नंबर आ रहे हैं। अब दोस्तों मैं आपसे क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ कि बिहार के प्रेजेंट टाइम में, सॉरी महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री और Rajyapal कौन है, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।